मुंबाई की 6 सीटों पर चड़ी है सबसे बड़ी महा भारत हर सीट पर मुकाबला काटे का है कहीं दिगजों के बीच सियासी युद्ध है तो कहीं बेटियों के बीच सीधी लड़ाई है मुंबाई की 6 सीटों की Ground Zero से रिपोर्ट बताएंगे हवारे रिपोर्टर लेकिन पहले मुंबाई की 6 सीटों का पूरा समय करण माया नगरी मुंबाई की 6 लोगसभा सीटों पर चड़ा है महा संगरा सभी 6 सीटों पर है काटे की टककर मुंबाई की उत्तरमध्य सीट पर दो बेटियों की बीच है सीधी लड़ाई बॉलिवूड स्टार और कॉंग्रिस का दिकजनेता सुनील दत की विरासत को आगे बढ़ाने के लिए कॉंग्रिस ने फिर से प्रिया दत को उता रहा है मैदान तो वहीं बीजेपी के दिकजनेता प्रमोध महाजन की खोई हुई सियासी जमीन को फिर से हासल करने के लिए उनकी बेटी पूनम महाजन बीजेपी के टिकट पर तार ठोक रही है मुंबई के सबसे अमीर संसेदी एक शेत्र दक्षन मुंबई में भी है त्रिकोणिय मुकाबर कॉंग्रिस के मिलिंदे देवडा को टॉप बैंकर मीरा सान्याल आम आद्मी पार्टी के टिकेट पर दे रही है सीधी जटकर इस सीट पर एमिनस के उमीदवार बाला नांदगाओं कर भी बड़ा उलड़ पेर करने का दावा कर रही है उत्तर पूर्व मुंबई में भी आम आद्मी पार्टी की मेधा पार्टकर ने सियासी समिक्राण बिगा दिया समास सेवी से राजनेता बनी पार्टकर ने कॉंग्रस के मौझूदा सांसद संजे दीना पार्टिल के बड़े वोड बैंक पे सेदमारी कर दी मुंबई की उत्तर पश्चिम सीट पर मुकाबला सबसे दिल्चस्प है इस सीट पर मुकाबला बहु कोणिया हो गया है कॉंग्रस के मौझूदा सांसद गुरुदास खामत को शेवसेना के गजानन कीवति का हैमिनस के महेश मांजवे का समाजवादी पार्टी के कमाल खान तक्कर दे रहे हैं दिगजों की लडाई में निर्देलिये प्रक्याशी के रूप में आइटम गर्ल राखी सावंद ने ताल टूप कर ग्लैमर का तड़का लगा दिया मुंबई की दक्षनी मध्य सीट पर भी कांटे की लडाई कभी शिफसेना का गड़ रही सीट पर मुंबई की उत्तर मध्य सीट पर सभी की निगाएं ठीकी हुई है सीट से बॉल्यूड स्टार और कॉंगर्स की पूर्वधिगज रेता सुहील दत की बेटी प्रिया दत के सामने है बीजेपी के पूर्वधिगज रेता प्रमूद महाजन की बेटी पूरव महाजन बेटियों की जग में कौन है किस पर भारी Ground Zero से देखिया अविनाज पानिक रिपोर्ट बीजेपी ने दिगज नेता रहे प्रमोद माहजन की बेटी पूनम माहजन को टिकेट देकर बीजेपी ने यहाँ पर मुकाब्रा तो बेटी या महिलाओं की लड़ाई नहीं इधर के रहने वाले देशवासी हो के लड़ाई है उनको चाहिए कि उनके साथ या उनकी आवाज कोई उठाएगा उनके साथ खड़ा रहेगा और बहुत इशूस हैं जिसके लिए मैं हमेशा मेरी आवाज उठाईए और बहुत इशूस ऐसे हैं जिनके साथ जिनके लिए मैं बिलकुल नडर होके खड़ी रही हूं क्यूंकि य कुरला और कलीना फिलालन छे सीटों में से पांच पर कॉंग्रिस का कबजा है जबकि एक सीट एंसीपी के खाते में है पिछले लोगसबा चुनाओं में सीट पर लगभख सत्रह लाग मद्दाता थे वोटों के समिकरण की बात करें तो सीट पर मराठी उत्तर भारतिय और मु इते सीट पर वोटों का गणित बिखाव सकते हैं इन इलाकों में अभी भी लोगों को भुन्यारी सुविधाएं पूरी तहसे नहीं मिल पाई हैं अभी भी लोग गंदगी और बदाहली में जीने को मजबूर हैं ये मुद्दा एस बार चुनाओं में बड़ा मुद्दा बन सकता है बंभी इस हाई प्रफाल सीट पर कांटे की चक्कर है प्री अदत के लिए थोड़ी दिक्कात ये है कि जेल में होने के कारण उनके भाई संजेदत उनके चुनाओ पर ठचार में शामिल नहीं हो पाएंगे पिता की विरासत को आगे बढ़ाने के लिए लड़ रही प्रियादत और पूनम महाजन में से किसे कामिया भी मिलेगी इस पर सब की नज़र टिकी हुई है मुंबई के उत्तर मध्य सीट से विना आश पांडे निउस 24 मुंबई के नौर्थ वेस्ट सीट पर भी मुकाबला बेहत दिल्चस्प है बहु कोणी है मुकाबले में आईटम गॉर्ल राकी सावन्त ने भी निर्जलिय प्रत्याशी की तौर पर एंट्री मार ली है क्या है सीट का हाल बता रहे हैं समबादाता संकित पाठक मुश्कार मैं हूँ राकी सावन्त और सब को बताना चाहती हूँ कि मैं इस साल लोकसभा चुनाव लड़ रही हूँ मेरी कॉंसिट्विंसी है नौर्थ वेस्ट और मैं यहां से खड़ी हो रही हूँ आइटम गल राकी सावन्त के सहलान के बाद मुंबई के उत्तरपश्य में लोकसभा सीट पर लड़ाई दिल्चस्प हो गई कॉंगर्स ने सीट से अपने मौझूदा सांसत गुरुदास कामत को मैदान में उता रहा है इस वक्त मैं मौझूद हूँ नॉर्थ वेस्ट मुंबई की लोकसभा सीट से जहां से उम्मीद्वार है कॉंग्रेस के कद्दावर नेता गुरुदास कामत आप देख सकते हैं कि उहां पर उनका रोड़ शो चल रहा है जो चुनाव पर चार है वो अपने पूरे चरम पर है और अब देखना है होगा कि जो समर्थन है वो गुरुदास कामत को इस बार मिलता है या नहीं शिवसेना ने गजानन कीर्थिकर को टिकेट दिया है तो एमेनस ने डारेक्टर महेश मांजरेकर को टिकेट दे कर मराथी कार्ट खेला है मुस्लिम वोटरों की अच्छी तादाद होने की वज़े से समाजवादी पार्टी ने भी यहां से कमाल खान को मैदान मुतार कर ग्लैमर का तलका लगा दिया है वही आमादी पार्टी ने साफ सुत्री छवी के मायंग गांधी को टिकर दे कर लड़ाई में नया पेज फसा दिया है बहु कोणिये लड़ाई में राखी सावन भी कूट पड़ी है जो नौर्थ वेस्ट की जनता है जो यहां के उन्होंने मुझे जबरदस्ती पकड़ के खड़ा किया और कहा कि आपको हमारे लिए लड़ना है इसलिए मैं उनके लिए चुनाओ लड़ना चाहती है अपने प्राण देकर भी मेरी जनता के लिए मेरा जो एरिया है जो मेरी कॉंसिट्विंसी है मेरे जो लोग है यहां के उनके लिए मैं पुरी कोशिश करूँ कि उनका हग दिलाने के लिए बहु कोणी है मुकाबले में ताल ठोखने के लिए हर पार्टी मैदान में कोच चुकी है माया नगरी मुंबई में भी चुनावी पारा चल चुका है हर उम्मीद्वार मदाताओं तक पहुचने के लिए जीजान से जुट चुका है इस वक्त मैं मुंबई नॉर्थ वेस्ट सीट से उम्मीद्वार गजानन किर्तिकर की रैली में हूँ जो की लगातार मदाताओं से संपर्क बनाय हुए है और आप रैली का नजारा देख सकते हम पूरे समय उनके साथ मौजूद रहेंगे और जानेंगे कि आखिर किस तरीके से गजानन किर्तिकर जो के एंडिय और शिफसेना की उम्मीद्वार है वो कैसे मदाताओं तक पहुचते हैं किस तरह की तख़ीद का समाल करते हैं फिलहाल यहाँ पर कड़ा मुकाबला कॉंग्रस और शिफसेना के बीच में ही है मुंबई के दक्षणी सीट को सबसे अमीर सीट भी कहा जाता है इस बार क्या है इस सीट का सियासी समीकरन बता रहे हैं विनोध जगडाले मुंबई का साउथ मुंबई लोकसबाचुदाव शेत्र मुंबई की पहचान दर्शाता है भारत के सबसे ज़ादा धनकुबेर इसी चुनाव शेत्र में रहते है एक जमाने में ये शिवसेरा बीजेपी का गड़ हुआ करता था लेकिन पिछले दस सालों से यहाँ पर कॉंग्रेस का उमीदवार दिल ली जा रहा है साउथ मुंबई लोकसभा शेत्र में सबसे तीन एहम वोट बैंक के फाक्टर है उसमें है गुजराती, अलपसंकेंक और मराठी मराठी वोट बैंक इन दोनों के मुकाबले ज़रा ज़ादा है और इसी बराठी वोट बैंक में फूट के चलते 2009 के लोकसभा शुराओ में मिलिन देवरा को भारी वोटों से जीत हासिल हुई थी महराष्ट नव निर्वान सेना ने एक बार फिर सीट पर उमीदवार उतार कर शेफ सेना की रहा कछिन कर दी शेफ सेना ने अर्विंद सावंद को टिकट दिया है तो राश ठाकरे ने बाबा नान डोंकर पर दाव लगा कर मराथी वोट बैंक में सेन्मारी की है कॉंगरस उमीदवार मिलन देवडा के लिए भी ये सीट इस बार सुरक्षित नहीं है क्योंकि नई नवेली आम आदमी पार्टी ने प्रख्याद बैंकर मीरा सान्याल के तोर पर महिला प्रत्याशी को मैदान में उता कर लड़ाई चतश कोणिया कर दिया है मीरा सान्याल ने अगर दक्षन सीट के लिए लीट बोट बैंक के साथ ही मुस्लिम वोटरों में सेन्मारी कर दी तो मिलन देवडा के लिए रहा बेहत कटिन हो सकती है मुंबई की सबसे अमीर संसदी सीट से कौन बने का जंता की पसंद ये तो वक्ती बताए लेकिन पहली बार इस सीट पर चतुश कोणिया मकाबले ने नेताओं की धड़कने बढ़ा दी है दक्षन मुंबई सीट से विनोज जग्दाले न्यूस 24 क्या है नौर्थ इस्ट मुंबई सीट का हाल बता रहे हैं संबाददाता इंद्रजीत सिंग अभी हम है मुंबई के उत्तरपूर्व लोग सबाद चुनाओ छेतर में और यहां पे मुकाबला त्रिकोणी है वैसे सीधा मुकाबला एंसीपी के मौजुदा सांस संजय दिनापाटिल और बरिस्ट समाज से वी मेगा पाटकर के बीच है मुंबई की उत्तरपूर्वी क्षेतर में भी मुकाबला बेहत करीबी हो गया है मुंबई की सीध पर एंसीपी का खब्जा है अभी तक मुकाबला बीजेपी और एंसीपी के बीच हो रहा है 1999 में बीजेपी ने यहां से कॉंग्रिस का दिगज गुर्दास कामत को हराया था लेकिन 2004 में गुर्दास कामत ने बदला चुकता करते हुए एस सीध फिर सजीथ 2008 में परिसीमन के बार इस सीध का समीकरान बदल गया 2009 में हुए चुनाव में सीध से एंसीपी का संजय दीना पाटल ने बीजेपी के उमीदवार को हरा दिया उत्तरपुरू लोगसवा सीध की बात करें तो यहां पर ज़्यादा तर गरीब और मध्यमबरगी लोग है और यहां पर सबसे ज़्यादा जो वोटर है वो मराथी वोट बैंक है इसके अलावा नौर्थ इंडियन वोट बैंक है लेकिन सबसे बड़ा डिसाइडिंग फैक्टर जो है वो मुसलिम वोट बैंक का है अगर मेधा पाटकर को मराथी वोटरों का साथ मिला तो सीट पर आम आद्मी पाटी विरोधियों के सपने पर ज़ाड़ू चला सकती है मुंबई की सीट पर आम आद्मी पाटी की दाविदारी काफी मजबूत मानी जा रही है अगर NCP और BJP के वोटरों में मेधा पाटकर सेंद लगाने में कामियाब होती है तो इसे करिश्मा ही माना जाएगा मुंबई को उत्तर पूर्वी सीट सेंदरजीत सेंग नियूस 24 इस वक में मुंबई के दक्षिर मध्य लोकसवाश शेत्र में मौजूद हूँ यहां से कॉंग्रेस के मौजूदा सांसद है एकनाद गायकवाट जिनको टक्कर देने के लिए शिवसेना ने राहुल शिवाले और MNS ने अधित शिरोडकर को मैदान में उतारा है देखना दिल्चस्प होगा कि शिरोडकर और शिवाले गायकवाट को चनौती दे पाते हैं या एक बार फिर एकनाद गायकवाट हैट्रिक से बाजी मारेंगे मुंबई की दक्षनमध्य सीट पर कवजा उसी का होता है जिसकी विजय पता का आईश्या की सबसे बड़ी छोपड़ पट्टी धारावी में फैरती है गांग्रिस को दलित नेता एकनाद गायकवाड की धारावी पर अच्छी पकड़ है एसीट पर वोटों का समीकर और इस तरह का है कि कभी एक पारटी का कबजा यहां पर नहीं रह सका घारावी का इलाका 535 एकर में फैला एक बड़ा इलाका है जहां अगर जन्संक्या की बात करें तो 10 लाग से अधिक लोग बताए जाते हैं अगर थर्म के आधार पर वोटों की बात करें तो तक्रीवन 33% मुसल्मान वोटों है वहीं 60% हिंदू वोटों है मुंबे की दक्षणी मद्य सीट पर 1999 में शेफसेना के मोहन रावले ने जाने माने कर्मिन अलवकीर और समाजबादी पार्टी के उमीदवार माजिद मेनन को हराया था 2004 में शेफसेना ने एक बात फिर से इस सीट पर कबज़ा जमाया लेकिन 2009 में परिसीमन के बाद इस सीटों पर वोटों का समीकरण बदल गया 2009 में कांगरस के एकनाथ गायकवार्ड ने शेफसेना को हरा दिया इस बार इस सीट से कांगरस ने फिर से गायकवार्ड को टिकट दिया है तो शिफ सेना ने आदित शिरोडकर को मैदान मुतारा है शिफ सेना के लिए मुसीबत ये है कि एमिनस ने भी सीट से राहुल शेवाले को तार कर मराठी वोट वैंग में बढ़ता है